तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेन का विज्ञान का Biology का 25 इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूं। अगर आपने इस 25 टॉपिक को तैयार कर लिया तो Biology में और कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, Biology में आपको फुल में फुल नंबर मिलने वाला है। ठीक, अगर आप क्लास टेन की तैयारी कर रहे हैं 2024 बोर्ड एग्जाम की, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में फ्री में तैयारी कराई जा रही है, फ्री में तैयारी कराई जा रही है इस चैनल में। ठीक, तो आइए हम लोग समय न गवाते हुए सबसे पहले हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं। सबसे पहले ये देख लीजिए आप लोग, बायो में बस इतना पढ़ लो, कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस इतना पढ़ लो, मैं जितना बताऊंगा उससे ही आपका एमसीक्यू बोर्ड एग्जाम में उठ के आने वाला है और उससे ही सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपके बोर्ड एग्जाम में उठ के आने वाले हैं। ठीक, अगर आप मेरे वीडियो पे पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक, और आप कमेंट करिएगा मैं किस टॉपिक पे वीडियो लाऊं, आप कमेंट जरूर करिएगा, आप जिस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं मैं उस टॉपिक पे वीडियो आपके लिए लाऊंगा। ठीक, आइए हम लोग टॉपिक देखते हैं अपना। तो हम लोग सबसे पहला टॉपिक देखिए, मनुष्य की आहार नाल का सचित्र वर्णन कीजिए। Very very important question, very very important question. ये क्वेश्चन रिकॉर्ड तोड़ चुका है क्वेश्चन। मनुष्य की आहार नाल का सचित्र वर्णन कीजिए। आपको चित्र बनाना होगा और मनुष्य की आहार नाल का पूरा आप जितने उसके बारे में जानते होंगे उसका लिखना होगा। यानी कि ये क्वेश्चन आपके छः नंबर में आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कम से कम बता रहा हूँ आपको सात सेट में, पाँच सेट में ये क्वेश्चन पूछता है। मैं जितना क्वेश्चन लिखा हूँ बहुत ही छाँट छाँट के क्वेश्चन लिखा हूँ। ठीक, उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टू, पाचन से आप क्या समझते हैं। Very very important question, VVI question इसे समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाचन से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, यकृत का वर्णन कीजिए, यकृत का कार्य का वर्णन कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोटा सा टॉपिक है, एक दिन में क्लियर हो जाएगा। मैं जितना बता रहा हूँ केवल आप लोग एक एक दिन टॉपिक पर देंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा, Biology में आपका फुल में फुल नंबर आएगा। ठीक, उसके बाद देखिए question number four, question number जो टॉपिक नंबर फोर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। मनुष्य की हृदय की आंतरिक संरचना तथा कार्य क्रिया विधि का सचित्र वर्णन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता रहा हूँ 2024 बोर्ड एग्जाम में आपका अवश्य आएगा ये क्वेश्चन, 100% ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक, क्योंकि 2023 में भी आया था, 2022 में भी आया था, 2010 से लेकर 2023 तक बीच में हमेशा ये क्वेश्चन पूछा है। मनुष्य के हृदय के बारे में जरूर पूछा है। ठीक, एक नंबर में पूछे या छः नंबर में पूछे, हमेशा पूछता ही पूछता है। उसके बाद देखिए question number five, question question number जो फाइव यानी टॉपिक नंबर फाइव है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखिए जो टॉपिक नंबर फोर है उससे ही रिलेटेड है टॉपिक नंबर फाइव, जो इससे रिलेटेड है, यानी कि अगर आपने इसको तैयार कर लिया तो ये भी आपका तैयार हो जाएगा। ठीक, ये आता है आपका छः नंबर में, तो ये आता है आपका चार नंबर में। ठीक, दोहरा परिसंचरण किसे कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दोहरा परिसंचरण किसे कहते हैं। उसके बाद देखिए topic number six, topic number six is very important, बहुत ही इंपॉर्टेंट। मनुष्य के उत्सर्जित तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन समझिए, इसलिए आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य आ सकता है। मैं जितना बता रहा हूँ केवल आप उतना पढ़ लीजिए और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है बायो में। ठीक, उसके बाद देखिए टॉपिक नंबर सेवन, उत्सर्जन किसे कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, वीवीआई से समझिए, ठीक। उत्सर्जन किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको कम से कम चार नंबर का बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। उसके बाद देखिए topic number eight, topic number eight जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक। रक्त की संरचना तथा कार्यों का वर्णन कीजिए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कम से कम सात सेट में एक सेट में पूछता ही पूछता है, ये भी इंपॉर्टेंट ही समझिए, ठीक। क्योंकि आप में एक सेट में पूछ ले तो आप लोग क्या करेंगे, कम से कम ये छः नंबर में क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैंने इसे आपके लिए लिख लिया हूँ, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन यानी टॉपिक नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, very very important topic, VVI लिखिए इसे, ठीक। देखिए विटामिन के बारे में हमेशा आपके चार नंबर का बोर्ड एग्जाम में पूछता ही पूछता है, चार नंबर का ये क्वेश्चन आता है विटामिन क्या है, ठीक। उसके बाद देखिए topic number ten, topic number बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप समझ सकते हैं ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक। प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया विधि का वर्णन कीजिए, वीवीआई क्वेश्चन, वीवीआई क्वेश्चन है ये, ठीक। प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, आप लोग समझ सकते हैं ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन 2010 से लेकर 2023 के बीच में हमेशा पूछा है, कम से कम सात सेट में छः सेट में ये क्वेश्चन हमेशा पूछता ही पूछता है, ठीक। उसका, उसके बाद देखिए topic number eleven, topic number जो इलेवन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वाष्पोत्सर्जन से आप क्या समझते हैं, आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठिए और इसे लिखिए। मैं जितना टॉपिक बता रहा हूँ केवल आप उतना लिख दीजिए बायो में और कुछ मत पढ़िएगा, ठीक। वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, ठीक, इसे आप तैयार जरूर करिएगा। उसके बाद देखिए question number twelve, question number twelve भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पाचक रस से आप पाचक रस पर टिप्पणी लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे भी आप जरूर तैयार करिएगा। क्वेश्चन नंबर टॉपिक नंबर तेरह देखिए, टॉपिक नंबर तेरह is very very important topic. पौधे में कायिक जनन की दो विधियों का वर्णन कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। कम से कम देखिए पौधों में कायिक जनन की अगर आपके में तीन विधि आ गया, दो विधि आएगा तो चार नंबर का आएगा, अगर तीन विधि आ गया तो ये आपका छः नंबर में पूछा जाएगा क्वेश्चन, ठीक। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप इसे जरूर तैयार करिएगा। आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कहता है, पर परागण किसे कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पर परागण की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप जरूर तैयार कीजिएगा, ये आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य आ सकता है question, V V I question, V V I question है ये, ठीक। उसके बाद देखिए दोस्तों, अगर आपको इस पे पूरा सोल्यूशन चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह यानी कि टॉपिक नंबर पंद्रह, ठीक, प्रजनन क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा, वी वी आई क्वेश्चन है, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह यानी टॉपिक नंबर सोलह, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जनसंख्या विस्फोट क्या है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपके बोर्ड, बोर्ड एग्जाम ट्वेंटी फोर में 500 परसेंट की गारंटी दे रहा हूँ, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, छः नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके बोर्ड एग्जाम में, ठीक। इसलिए आप इसे जरूर तैयार कीजिएगा। ये हमेशा रिकॉर्ड तोड़ चुका है क्वेश्चन, ये हमेशा आता है। आप लोग कुछ भी में देख लीजिए, यूट्यूब में देख लीजिए या अपने क्वेश्चन पेपर किसी से मांग कर देख लीजिए, ये क्वेश्चन जरूर पूछा रहता है। क्या जनसंख्या विस्फोट क्या है, जनसंख्या वृद्धि के कारण उनसे होने वाली हानियां तथा जनसंख्या वृद्धि रोकने के उपाय, ये क्वेश्चन आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह यानी कि टॉपिक नंबर सत्रह, अनुवांशिकता से आप क्या समझते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके बारे में आपको बोर्ड एग्जाम में लिखने के लिए अवश्य आएगा। इसके आए या क्वेश्चन नंबर अठारह, मेंडल के नियमों के उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर तैयार कीजिएगा। मेंडल के नियमों की उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। तीन नियम प्रतिपादित किए थे, इन तीन नियमों में से भी कोई आपके एक नियम आ सकता है बोर्ड एग्जाम में, ठीक। उसका ये क्वेश्चन या ये क्वेश्चन, इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए question number nineteen, question number nineteen is very very important topic, ठीक। अनुवांशिकी का गुणसूत्र सिद्धांत का वर्णन कीजिए, या आप लोग इसको तैयार करिए, या देखिए ये क्वेश्चन या ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, डीएनए अणु की संरचना तथा महत्व का वर्णन कीजिए। इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को अवश्य मिलेगा, अवश्य हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। डीएनए के बारे में हमेशा आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, प्लस अनुवांशिकी का गुणसूत्र के बारे में हमेशा पूछा जाता है आपके बोर्ड एग्जाम में। इसलिए इन चार क्वेश्चन में से आपको बता रहा बता दे रहा हूँ, दो क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस में से कोई एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन अवश्य पूछा जाएगा, एक सौ एक परसेंट की गारंटी देता हूँ, ठीक। उसके बाद देखिए question number twenty one, question number twenty one is very very important topic है, ठीक। उसके बाद देखिए मेंडल के द्विसंकर संकरण से आप क्या समझते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ये इससे आप लोग एमसीक्यू उठ करके आपके बोर्ड एग्जाम में एक नंबर का अवश्य आएगा, ठीक। मेंडल के द्विसंकर संकरण से आप क्या समझते हैं, एक एमसीक्यू एक नंबर का उठ के आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य आएगा, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, twenty two, very very important, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेमार्कवाद तथा डार्विनवाद की तुलना कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसलिए आप इस क्वेश्चन को मत छोड़िएगा, ठीक। उसके बाद देखिए question number twenty three, question number twenty three बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पुरुष में पाए पाए जाने वाले लिंग गुणसूत्र का विवरण कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन, इस, इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए टॉपिक नंबर ट्वेंटी फोर, उसके बाद देखिए ट्वेंटी फोर क्या कहता है आपका, जैव विकास को उपयुक्त उदाहरण की सहायता से स्पष्ट कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, इस टॉपिक को आप तैयार कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए, पुष्प की सचित्र वर्णन कीजिए, बहुत इस, इस क्वेश्चन को मैं लास्ट में लिखा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा।
कि पुष्प का सचित्र वर्णन कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पुष्प का सचित्र वर्णन कीजिए, ये आपके बोर्ड एग्जाम में, आपका बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा पुष्प का सचित्र वर्णन कीजिए, तो आपका कितने नंबर का आएगा, तीन नंबर का आएगा। अगर आप में बोर्ड एग्जाम में पूछे पुष्प का सचित्र वर्णन कीजिए, यानी कि उसके बारे में पूरा लिखना, लिखने के लिए भी आ सकता है और केवल एक चित्र बनाने के लिए भी आ सकता है, ठीक। या चित्र बनाने के लिए आएगा तो आपका तीन नंबर का आएगा और पूरा वर्णन करने के लिए आएगा तो आपका ये बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर या छः नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ये टॉपिक जो है रिकॉर्ड तोड़ चुका है। देखिए मैं लिखा हूँ दो हज़ार दस ग्यारह ग्यारह, उसके बाद डॉट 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 लगा लीजिए, उसके बाद बाईस, उसके बाद तेईस, हमेशा ये पूछा गया है, ठीक। यहाँ पे बारह से, ठीक, बारह से डॉट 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 तेईस तक हमेशा पूछा गया है। ये क्वेश्चन रिकॉर्ड तोड़ चुका है। क्वेश्चन में आपसे नहीं कर सकता ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। इस क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा और क्वेश्चन नंबर जो मैं सोलह बताया हूँ उसे आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस और क्वेश्चन नंबर सोलह आपके बोर्ड एग्जाम में two thousand twenty four board exam में एक सौ एक परसेंट की गारंटी है कि दोनों क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कुछ नहीं तो कम से कम पाँच पाँच नंबर के ये क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर जो सोलह है वो छः नंबर का भी पूछा जाता है, पाँच नंबर का भी पूछा, इससे कम में नहीं पूछा जाता है, ठीक। दोस्तों अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं भी जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, ठीक। और अगर आपका कोई दोस्त है क्लास टेन की तैयारी कर रहा है तो आप उसको वीडियो शेयर कर दीजिएगा, कि आप मेरे चैनल को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि वो भी इस चैनल से पढ़ करके अच्छे नंबर ला सके, कम से कम नब्बे परसेंट प्लस ला सके, ठीक। Thank you.